हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे व्लॉग में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं गाजर और गोभी का अचार। सर्दियों में बहुत ही टेस्टी लगता है, बच्चे बूढ़े सभी खा सकते हैं और हमारे जो खाने का जायका है उसको बहुत ही बढ़ा देते हैं। तो इसलिए गाजर और गोभी का अचार बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए बनाते हैं। तो हमने सबसे पहले गाजर को पील कर लिया था, उसको लंबे लंबे पीसेस में काट लिया था और गोभी को भी हमने इस बारीक से पीसेस में काट लिया था। तो उसके बाद क्या करेंगे, हम पानी के अंदर नमक डालेंगे, हल्की सी हल्दी डालेंगे और उसके अंदर जो हमने गाजर और गोभी कट किया था उसको एक बार एक बॉईल दे देंगे। ज़्यादा बॉईल नहीं करेंगे, कच्चा कच्चा रखना है उसको, तभी तो ये अच्छा रहेगा, ख़राब नहीं होगा। फिर उसका वाटर रिमूव करके उसको हमने धूप में डाल देना है, धूप में सुखाना है, उसका एक्सेस वाटर सुखा देना है। इतने हमारी ये गाजर और गोभी सूख रही है, हम मसाला तैयार कर लेंगे। हम ले लेंगे उसमें जीरा, राई, सौंफ, धनिया और काली मिर्च और इन सारी चीज़ों को भून लेंगे। और उसमें लाल मिर्च होती है सूखी चार, वो भी डाल देंगे पीस के। इसको कोर्सली ग्राइंड करना है। और आधा कप हम इसमें तेल भी बॉईल कर लेंगे और ठंडा कर लेंगे। इतने हम क्या करते हैं, जो हमारी गोभी थी वो सूख गई थी, गाजर थी, उसमें नमक, मिर्च और हल्दी डाल लेंगे। ये सब डालने के बाद जो हमारा मसाला था, जो हमने ग्राइंड किया था, उसको हम डालेंगे। फिर उसके बाद हमने क्या करना है, हम इसमें डालेंगे जो भी हमने आधा कप इसमें जो वाइट सिरका होता है हम इसमें वो डालेंगे। और फिर जो हमारा तेल था वो थोड़ा ठंडा हो गया था, उसके अंदर हींग का तड़का लगा के उसमें गाज वो जो लहसुन होता है, अदरक होता है, वो भी डाल सकते हो आप। और मेरे पास गाजर थी तो मैंने वो डाल दी थी। ये सारा मिक्स हम करके इसमें गाजर के ऊपर, अचार के ऊपर डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और थोड़ी सी शुगर आप अगर ऐड करना चाहते हो तो कर सकते हो। और अचार हमारा रेडी है। Thank you, bye bye.